नमस्कार आप देख रहें इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजाया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की हो डिली में कुरोना के भरते मामलों के बाद फिर से पाबंदियां थोड़ी बढ़ा दी गई है डिली में विकेंड कर्फ्यू लगा दिया गया है इसके साथ ही सरकारी दफ्तरों को बंग करने का फैसला भी लिया गया है इस दोरान सरकारी कर्मचारी वर्क फॉर्म होम या ऑनलाइन मोड में काम करेंगे दिल्ली में कुरोना के धरते मामनों के बीच पाबंदिया और भी बढ़ा दी गई है दिल्ली में विकेंड कर्फ्यू लगा दिया गया है यानि स्थनीवार और रवीवार को कर्फ्यू रहेगा और इस दौरान बेवाजा घर से पाहर निकलने पर पाबंदी रहेगी सुबह पांच बजे तक ये कर्फ्यू लागू रहेगा इस दौरान बेवाजा घर से निकलने पर पाबंदी रहेगी जरूरी सिवाओं को छोड़कर बाकि सारे सरकारी आफिस बंद रहेंगे इस दौरान सरकारी कर्मचारी ओनलाइन या वर्क फ्रम होम मोट में काम करेंगे नीजी दफ्तरों में 50 फिस दी कर्मचारियों को आने की इजाज़त दी जाएगी कोबिट के चलते मैट्रो और बस में यात्रियों के शंख्या सीमित कर दी गई थी जिसे हटा दिया गया है अब फिर से मैट्रो और बस फुल कैपसिटी के साथ चल सकेंगे यात्रियों को मास्क पहनना जरूरी होगा बगर मास्क के किसी को एंट्री नहीं होगी जी आपको बता दे दिल्ली में करोना की रफ्तार अब दर आने रगी है दिल्ली में संक्रमत, दर बढ़कर 6.6% हो गई है बीते दिन रासधानी में करोना के 4,099 नए मामले सामने आए थे स्वास्तमंत्री सतेन जैन ने बताया कि करोना का नया वैरियंट ओमिक्रॉन इसकी वज़ा है उन्होंने बताया कि नए मामलों में 84 फिसर्दी ओमिक्रॉन के मरीज है स्वास्तमंत्राले के मताबिक देशमियद तक ओमिक्रॉन के 1,822 मामले सामने आ चुके है इन में से 382 केस दिल्ली में ही है विरो रिपोर्ट आईपेल